Then 6.10, a body of mass 0.5 kg travels in a straight line with velocity v is equals to a into x to the power 3 by 2, where a is equals to 5 meter inverse 1 by 2 second inverse. The work done by the net force during its displacement from x is equals to 0 to x is equals to 2 meter is आपको बताना है। बिल्कुल ऐसा का ऐसा क्वेश्चन आपकी एनसीईआरटी में भी दिया है, इसमें सिर्फ ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है, बाकी है एज इट इज। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छी तरह से आप करिएगा। देखिए इसमें आपसे पूछ रहे हैं वर्क डन। तो वर्क डन क्या होता है आप जानते हैं, by theory change in kinetic energy which is equal to half m v square minus U square. ठीक, इसकी पोजीशन 0 से 2 तक रही, इनिशियली 0 पे थी फिर 2 पर आई, तो इसके लिए आपकी निकलेगी क्या, v फाइनल वेलोसिटी, और इसके लिए u इनिशियल वेलोसिटी। ठीक, अब आपको v दे रखा है कितना, a into x to the power three by two. तो इस v में x is equals to 2 के लिए आपको मिल रही है v, v फाइनल। या आप एक काम कीजिए, इसको ऐसा कर लीजिए, क्योंकि v आपको दे रखा कंफ्यूजन होगा, इसको vf कर दीजिए और इसको vi, तो इससे समझ में आपको अच्छे से आएगा। अब vf 2 मीटर के लिए है, तो a, a की वैल्यू थी कितनी, 5 मल्टीप्लाइड बाय x था आपका 2, to the power three by two. Okay, उसी तरह से vi, ये तो 0 ही होगा हालांकि, a था आपका 5 इंटू एक्स था 0 की पावर थ्री बाय टू, ये x is equal to 0 के लिए हम निकाल रहे हैं vi, तो ये हो गया 0। M था आपका 0.5, अभी वैल्यू पुट कर दीजिए आप, तो one by two into zero point five multiplied by five into two की power three by two minus zero, ये आप लिखे ना लिखें एक ही बात है, हटा दीजिए इसको। तो इस पूरे का स्क्वायर, क्योंकि वी एफ का स्क्वायर था। अभी आपको मिल रहा है क्या, one by two into zero point five into five into five into two cube, two की पावर थ्री बाय टू था, टू से टू कैंसिल हो गया, तो ये आपको मिल जाएगा मतलब 50 जूल्स। ये आपका आंसर है, ऑप्शन नंबर बी। ठीक, अब इसी क्वेश्चन को आप एक और तरीके से कर सकते हैं। कभी आपको ये मेथड नहीं आ रहा है तो एक ऑल्टरनेट तरीका भी है इसका, बस थोड़ा सा ही पेचीदा है, बड़ा है, पर हो जाएगा। आप जानते हैं क्या, कि अगर आपको v दे रखा होता है, जैसा कि इसमें दिया है a into x to the power three by two, तो आप d v by d t करके निकालते हैं क्या, एक्सेलरेशन। क्यों? क्योंकि फाइनली आपको निकालना है वर्क डन। वर्क डन के लिए चाहिए आपको फोर्स इनटू displacement, फोर्स के लिए चाहिए क्या, एक्सेलरेशन। तो आपको इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा जिससे कि आपको एक्सेलरेशन मिल जाए, जिससे कि आपको फोर्स मिल जाए, जिससे कि आपको वर्क डन मिल जाए। ठीक है, तो देखिए मैंने यहाँ पे लिख दिया d v by d t is equals to A. अब इसको आप एक काम कीजिए, ए सी कर दीजिए, सेंट्रीपिटल नहीं है, ए सी मतलब समझाने के लिए, क्योंकि इधर भी क्या ए आ रहा था जो कि कांस्टेंट की तरह ऐड कर रहा था, इसीलिए मैंने लिख दिया यहाँ पे ए सी। अब यहाँ पे आप देखिए x to the power three by two है, हम कर रहे हैं with respect to t differentiate, तो ये प्रॉब्लम हो जाएगी। अगर आप इसको d by d t of a into x to the power three by two कर देंगे तो डिफ्रेंशिएट किसके बेसिस पे होगा, तो इसीलिए आपको d v by d t को क्या करना पड़ेगा, d v by d x into d x by d t. ठीक, ऐसा आप बिल्कुल कर सकते हैं कि d x d x cancel हो जाते और आपको मिलता वही d v by d t. पर हमें क्योंकि with respect to d x differentiate करना पड़ेगा, क्योंकि एक्स दे रखा है, एक्स की पावर थ्री बाई टू दे रखा है, तो इसीलिए हमें ये सब करना पड़ रहा है। Is equals to A C your acceleration. अब d x by d t क्या होता है आपका, वी। वी आपका होता है d x by d t, A आपका होता है d v by d t या d two x by d t square. ये सब थ्योरी आप पढ़ चुके हैं। तो ये d x by d t की जगह मैंने लिख दिया वी और इसको लिख दिया डी वी, तो d by d x of v, तो d by d x of v है आपका a into x to the power three by two is equals to c. ठीक, देख लीजिए आप अच्छे से। D v by d t को मैंने लिखा d v by d x into d x by d t, इस d x by d t को मैंने लिख दिया वी। ठीक, अब यहाँ पे ये जो d v by d t था तो इसमें जो वी था इसकी जगह मैं डाल रहा हूं ये, तो d by d x of ये हो रहा है वी। ठीक, अब a into x to the power three by two, ये a बाहर आ गया कांस्टेंट, फिर पावर रूल लगाया तो three by two x to the power three by two minus one is equals to A C. तो ये आपको मिल रहा है three by two into a into a, a square, x की पावर थ्री बाई टू और एक्स की पावर ये वन बाई टू, तो three by two plus one by two कितना हो जाएगा, फोर बाई टू मतलब कि टू। तो इसको हटा के मैं सीधे एक्स स्क्वायर लिख देता हूँ, इतना तो आप कर ही लेंगे।
तो ये आपको एक्सेलरेशन की वैल्यू मिल रही है। अब आपका फोर्स क्या हो जाएगा, मास इंटू एक्सेलरेशन, मतलब three by two M A square into x square. Okay, now finally your work done denoted by W is equals to integration of, कहां से कहां तक था ये, 0 से 2, तो 0 टू 2 फोर्स आपका three by two M A square x square d x. ठीक है, फॉर्मूला होता है एफ डी एक्स इंटीग्रेशन में, और यहाँ लोअर लिमिट या upper limit is equals to work done. तो ये फॉर्मूला मैंने यूज़ किया है, ये भी आपकी थ्योरी में दे रखा है। तो three by two M A square, ये काम की चीज़ नहीं है, हमने इसको बाहर निकाल लिया, zero to two x square d x, इसमें हो जाएगा इंटीग्रेशन। तो थ्री बाई टू एम था आपका जीरो पॉइंट फाइव, ए था आपका फाइव, फाइव इंटू फाइव, और इंटीग्रेशन ऑफ ये आपका हो जाएगा x cube by three, lower limit zero upper limit two. तो ये थ्री बाई टू, जीरो का कुछ महत्व नहीं है, तो two cube minus zero cube by three, ये जीरो आप लिखे ना लिखें एक ही बात है, इसको टू क्यूब भी लिख दीजिए अपॉन में थ्री, ये थ्री और थ्री कैंसल, ये फोर टू जा, तो ये फाइनली फिफ्टी जूल्स, ये आपका आंसर है। इस तरह से भी इसको आप सॉल्व कर सकते हैं, ये भी गलत नहीं है, बस थोड़ा सा लेंदी है। और मैंने बोला ये कंडीशन अप्लाइड, अगर आपको ये फॉर्मूला याद नहीं आ रहा है या आप ये थ्योरी भूल गए हैं तो फिर आपको इस तरह से इसको सॉल्व करना पड़ेगा with the help of calculus. तो फिफ्टी जूल्स इसका फाइनल आंसर है, ऑप्शन नंबर बी।